हेलो बच्चों, तो मैं प्रिया राठौर आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल पर। और आज हम लेकर आए हैं एल ट्वेल्व यानी क्लास ट्वेल्थ का ट्वेल्थ। और खुश तो बहुत हो रहे होंगे आप क्योंकि चैप्टर खत्म होने वाला है। तो पता ही है आपको, देख लीजिए दो घड़ी का मेहमान है अब ये एक दो लेक्चर का। तो क्या था हमारा चैप्टर फ्लो ये आपको पता ही है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं आनुवांशिक विकार। उसके बाद हम मेंडलियन विकार के बारे में डिस्कस करेंगे और लास्ट में हम पढ़ेंगे कि मनुष्य के कुछ विकार कैसे होते हैं, आनुवांशिक विकार कौन-कौन से होते हैं। जस्ट हम नाम देखेंगे और साथ में हम ऑटोसोमल अप्रभावी और ऑटोसोमल प्रभावी विकारों के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन लेंगे। कोई बीमारी आज हम नहीं पढ़ने वाले हैं, लेकिन उन बीमारियों को पढ़ने के लिए जो आगे का प्रोसेस पढ़ना है हमें, जो इंट्रोडक्शन पढ़ना है वो खत्म करेंगे आज हम, ठीक है। तो आप देखेंगे कि आनुवांशिक विकार एक हेडिंग लगी हुई है आपकी किताब में, तो क्या उसमें है ये देखते हैं। तो पहले शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन से कि आनुवांशिक विकार जो है वो सीधे सीधे बुक में दे दिए गए, हम उसको पहले थोड़ा डिटेल में पढ़ लेंगे, एक समरी तैयार कर लेंगे कि ये ये हमें पढ़ना है और ये ये इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। तो आनुवांशिक विकार जनरली हम दो टाइप के पढ़ेंगे आपकी बुक के अकॉर्डिंगली। पहले हम पढ़ेंगे मेंडलियन विकार और दूसरे हम पढ़ेंगे क्रोमोसोमल विकार। अगर आपको उत्परिवर्तन ध्यान हो तो हमने उत्परिवर्तन में भी टाइप पढ़े थे, एक पढ़ा था जेनेटिक यानी कि जीनोटाइप वाले विकार पढ़े थे जो डिसऑर्डर थे म्यूटेंट वाले जिसमें जीन में परिवर्तन हो जाता है, और एक थे क्रोमोसोमल वाले जिसमें क्रोमोसोम में परिवर्तित हो जाता है। बस वही कहानी है। अब जो जीन वाले हैं, मतलब जीन में किसी प्रकार का उत्परिवर्तन या चेंज हो जाने की वजह से हमने जो उत्परिवर्तन पढ़े थे उसी को हम क्या कर देते हैं, बाद में बीमारी की फॉर्म में जब पढ़ते हैं तो उसको मेंडेलियन विकार कह देते हैं। क्यों मेंडेलियन विकार कह रहे हैं? क्योंकि ये मेंडल के लॉ को फॉलो करते हैं। जो भी मेंडल ने लॉ दिए थे, जो भी रिसर्च की थी, उसको फॉलो करते हैं, इसीलिए हम इसे मेंडेलियन विकार कह देते हैं उनके नाम के आगे, ठीक है। तो देख लेते हैं क्या है मेंडेलियन विकार। तो पहला अंतर तो क्या है कि जब किसी जीन में परिवर्तन के कारण अगर कोई बीमारी या विकार उत्पन्न होता है तो उसे हम कह देंगे मेंडेलियन विकार। दूसरा यहाँ पे क्या होगा, गुणसूत्र में, क्रोमोसोम का मतलब क्या होता है, गुणसूत्र, गुणसूत्र में किसी परिवर्तन। अब वो परिवर्तन देखो वही दो टाइप का हो सकता है, या तो संख्या में भी हो सकता है या आकारिकी में भी हो सकता है, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। गुणसूत्र में किसी परिवर्तन के कारण, जो विकार या बीमारियां उत्पन्न होगी उसे हम क्या कह देंगे, क्रोमोसोमल विकार। अब क्या क्या इन दोनों में पढ़ना है। मेंडेलियन विकार में हम देखो फिर से इस मेंडेलियन विकार, विकार को दो भागों में बांट देते हैं। पहले होते हैं प्रभावी विकार, ये दो तरह के हो सकते हैं, प्रभावी जिसको हम क्या बोलते हैं डोमिनेंट, और दूसरे हो जाएंगे अप्रभावी जिसको हम बोल देंगे रिसेसिव। इसी तरह इसमें भी दो हो जाएंगे, प्रभावी अप्रभावी। ठीक है, तो आज हम जो कहानी पढ़ने वाले हैं यही प्रभावी क्या है अप्रभावी क्या है इसके अंतर्गत कर पढ़ने वाले हैं। प्रभावी और अप्रभावी में देखो दो तरह के क्रोमोसोम हमारे पास ह्यूमन बॉडी में है, आपको पता है। एक तो है अलिंगी गुणसूत्र जिसको हम ऑटोसोमल कह रहे हैं जो 22 जोड़ी है, और दूसरे हैं सेक्स रिलेटेड जो सेक्स डिटरमाइन करते हैं, यानी एक जोड़ी जो 23वां जोड़ा है वो क्या है, लिंग गुणसूत्र है, यानी सेक्स क्रोमोसोम है। तो बीमारियां किसी भी गुणसूत्र पे हो सकती है या जीन गुणसूत्र के ऊपर जो जीन उपस्थित है उस पे हो सकती है। तो फिर हम इन दो बीमारियों को और क्या कैटेगराइज कर सकते हैं कि वो अलिंगी गुणसूत्र की वजह से हो रही है यानी ऑटोसोमल की वजह से हो रही है या लिंग गुणसूत्र की तरफ से हो रही है। ठीक है, या तो वो क्या किस वजह से हो रही होगी, अलिंग गुणसूत्र यानी कि वो 22 जिसको हम ऑटोसोमल कह रहे हैं, या फिर वो कैसी होगी, लिंग गुणसूत्र की वजह से होगी। अब जो अलिंग वाली होगी उसमें वही सेम यही चीज चलेगी, अलिंग गुणसूत्र प्रभावी, अलिंग गुणसूत्र अप्रभावी, लिंग गुणसूत्र प्रभावी, लिंग गुणसूत्र अप्रभावी। ऐसे इधर भी हो जाएगा, अलिंग गुणसूत्र प्रभावी, अलिंग गुणसूत्र अप्रभावी। ठीक है, पर जनरली हम जो हमारे सिलेबस में पढ़ने वाले हैं, जो आपको एनसीईआरटी फॉलो करनी है उसके अकॉर्डिंगली जो हम पढ़ने वाले हैं क्रोमोसोमल डिजीज में हम ये डिजीज पढ़ेंगे। सबसे पहला हम पढ़ेंगे डाउन सिंड्रोम। हमें जनरली इसमें कौन सी पढ़नी है जो किससे रिलेटेड है, संख्या से रिलेटेड है, जो एन्यूप्लॉइडी प्लॉइडी वाली पढ़ी थी मैंने आपको कहा था आगे हम पढ़ेंगे। एक हमें पढ़ना है टर्नर सिंड्रोम और हमें पढ़ना है क्लाइनफेल्टर।
सिंड्रोम। ये हमें क्या पढ़नी है, डिजीज पढ़नी है, ठीक है। इसके अंतर्गत यहां पे हमें कौन कौन सी पढ़नी है, यहां पे हमें अप्रभावी के अंदर, अप्रभावी में भी कौन सी पढ़ेंगे हम, अलिंग वाली, यानी कि जिसे हम क्या कह रहे हैं, ऑटोसोमल, सिर्फ ऑटोसोमल रिसेसिव, ऑटोसोमल रिसेसिव या अलिंगी अप्रभावी वाली हम जो डिजीज पढ़ेंगे। एक तो हम पढ़ने वाले हैं इसके अंतर्गत सिकल सेल एनीमिया, एनीमिया, और दूसरी हम पढ़ने वाले हैं थैलेसीमिया। फिनाइल कीटोन्यूरिया भी पढ़ेंगे, लेकिन उसको हम थोड़ा सा पहले पढ़ चुके हैं, ये सब एक साथ पढ़ लेंगे हम क्योंकि हम उसको पहले ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये पढ़ेंगे। प्रभावी यानी डोमिनेंट डिजीज जो है उसमें हमें कोई हमारे सिलेबस में डिजीज नहीं दी हुई है, ठीक है। वैसे होती है जैसे जो हनिंगटन डिजीज है वो सेक्स लिंक्ड डोमिनेंट डिजीज होती है, लेकिन हमें डोमिनेंट वाली पढ़नी ही नहीं है, एनसीईआरटी में हमें डोमिनेंट डिजीज दी हुई नहीं है। ऐसे अगर हम लिंग गुणसूत्रों की बात करें तो दो होते हैं हमारे पास, एक एक्स होता है एक वाई होता है। तो एक्स वाले पे होगी वो एक्स लिंक्ड कहलाती है। अगर किसी एक्स क्रोमोसोम पे कोई डिजीज का जीन है तो हम उसे एक्स लिंक्ड या एक्स संलग्न जीन कह देते हैं, डिजीज कह देते हैं, बीमारी कह देते हैं। और अगर वाई पे होती है तो उसे हम बोल देते हैं वाई संलग्न बीमारी। लेकिन ना तो हमें वाई वाली पढ़नी है, हमारे सिलेबस में नहीं है, वाई वाली होती है रेट डिजीज होती है, जैसे मैं आपको बता देती हूँ, याद भी नहीं रखना क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है। और प्रभावी में भी हमें जो लिंग संलग्न वाली पढ़नी है वो प्रभावी में नहीं है हमारे पास सिलेबस में, वो भी हमें अप्रभावी वाली ही पढ़नी है। अप्रभावी का मैंने आपको एग्जाम्पल जरूर दे दिया, हनिंगटन डिजीज जिसको कहते हैं, पर वो हमें पढ़नी नहीं है, हमें सब अप्रभावी ही पढ़नी है। अप्रभावी में अल-, अलिंगी वाली यानी ऑटोसोमल वाली पढ़नी है, और अप्रभावी में ही हमें एक्स लिंक्ड वाली पढ़नी है। कौन सी पढ़नी है एक्स लिंक्ड वाली? यहाँ पे तो अभी इसके नीचे जगह नहीं है, इसको थोड़ा सा ऐसे करके लिख दें क्योंकि एक बोर्ड पे आपको सब कुछ मिल जाएगा, वरना फिर क्या अलग-अलग बोर्ड पे आपको घूमना पड़ेगा। चलिए तो मैं इसको यहाँ पे बॉक्स बना के आपको शो कर देती हूँ। देखो ये वाली तो हो गई कौन सी, अलिंगी ऑटोसोमल, और लिंगी ऑटोसोमल वाली भी हमें पढ़नी है, लेकिन रिसेसिव में ही पढ़नी है। वो कौन सी है? वो दो डिजीज है, सेक्स लिंक्ड। कौन सा सेक्स लिंक्ड? हमें एक्स वाली ही पढ़नी है, हमें वाई वाली पढ़नी ही नहीं है, ठीक है। एक्स लिंक्ड में हमें क्या पढ़ना है, एक तो हम पढ़ेंगे हीमोफीलिया और एक हम पढ़ेंगे वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस। ये दो पढ़नी है। और ये दोनों कैसी है, ये अप्रभावी ही है। अप्रभावी में लिंग वाली है, मतलब सेक्स लिंक्ड है, ठीक है। और ऑटोसोमल में ये दो है, ठीक है। बात अब समझ में आई कि ये चारों बीमारियां हम पढ़ेंगे तो वो कैसे कैटेगराइज है, इसको आप याद कर लेना अच्छी तरह से, क्योंकि बच्चे इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है निम्न में से लिंग संलग्न अप्रभावी डिजीज का नाम बताओ, तो वो सिकल सेल करके आए। और बहुत बच्चे करते हैं, इतने साल हो गए मुझे पढ़ाते पढ़ाते, बच्चे सिकल सेल को ही टिक करके आएंगे, लेकिन ये ध्यान रखें वो ऑटोसोमल है, लिंग संलग्न नहीं है। लिंग संलग्न सिर्फ ये दो डिजीज है, और वो भी रिसेसिव, डोमिनेंट में तो हमें पढ़नी ही नहीं है, ठीक है। ना ही हमें इनमें जो है वाई वाले में कुछ पढ़ना है, ये डिजीज हमें पढ़नी है। देख लीजिए एक फिनाइल क्यूटोन्यूरिया जो यहाँ पे नहीं लिखी है क्योंकि वो जनरल है, उसको हम साथ में पढ़ लेंगे। चलो अब मेंडलियन विकार की बात जब हमने की तो उसको देख लेते हैं। मेंडलियन विकार वह चिकित्सीय स्थिति है जो जनकों से वंशागत एलील के कारण उत्पन्न होती है। यही मैंने कहा, इसको मेंडलियन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि ये मेंडल के लॉ फॉलो कर रही है, मतलब जनक से, जनक से कहाँ आ रही है, एलील के थ्रू वंशागति यानी पीढ़ी में स्थानांतरित हो रही है। सर्वाधिक सामान्य मेंडलीय विकार कौन कौन से हैं ये देख लेते हैं, जो नॉर्मल हमें याद करने हैं, जो अभी हम लिख चुके हैं, और उसके अलावा भी कुछ है इसमें, जैसे haemophilia, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, वर्णांधता जिसको कलर ब्लाइंडनेस भी कहते हैं, फिनाइल कीटोनूरिया और थैलेसीमिया। इसमें हमें बाकी सब पढ़नी है, इसके अलावा कौन सी, सिस्टिक फाइब्रोसिस ये नहीं पढ़नी हमें, इसके अलावा सारी जो भी यहाँ पे लिखी हुई है सब कुछ पढ़ना है, ठीक है। और कैसे पढ़ना है वो हम एक बार चार्ट में देख चुके हैं। चलिए, तो मनुष्य के कुछ आनुवांशिक विकार कि अब हम मनुष्य के बारे में ही पढ़ रहे हैं, सारी बीमारियां हम मनुष्य की ही पढ़ेंगे, डिजीज की, बीमारियों का घर है मनुष्य। तो देख लेते हैं some heredity disorder of man. Man मतलब यहाँ पे आदमी की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे नॉर्मल इंसानों की बात हो रही है, ठीक है। मैन देख के आदमी नहीं कर, कर देना। जब एक आनुवांशिक विकार ऑटोसोमल प्रभावी होता है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। ऑटोसोमल मतलब वही अलिंगी, जो कैसे गुणसूत्र पे होगा, जहां पे लिंग वाले गुणसूत्र पे नहीं है, अलिंगी, बाकी के 22 गुणसूत्र पे है, तो उस पे हम क्या बोल देंगे, दो टाइप के होते हैं जो अभी हमने कहा है। एक तो है ऑटोसोमल प्रभावी होता है, तब किसी व्यक्ति में ए ए यानी कैपिटल ए कैपिटल ए और कैपिटल ए स्मॉल ए स्थिति का विकार का कारण होगा। ये क्या बात बोल रहा है, ये बात बोल रहा है कि हम बोल चुके हैं जो प्रभावी है वो तो किसी भी स्थिति में अपने आप को शो करता है, है ना, जो डोमिनेंट होता है, तो चाहे वो ए ए में आए तो भी देखो एक कैपिटल है तो ये डोमिनेंट है तो अपने आप को शो करेगा, और चाहे दोनों कैपिटल हो तब भी अपने आप को शो करेगा। ये चीज ये बता रहा है। अप्रभावी में स्थिति थोड़ी सी अलग होती है। जब एक आनुवांशिक विकार ऑटोसोमल अप्रभावी होगा तो वह केवल ए ए एलिल वाली व्यक्ति ही रोगी होंगे। ये बात हम पहले मेंडल वाले में पूरी डिस्कस कर चुके हैं कि जो अप्रभावी होता है उसको दोनों स्मॉल स्मॉल चाहिए, अगर एक भी कैपिटल आ गया तो डोमिनेंट वाला अपने आप को शो कर देगा। ऐसा डिजीज में भी है क्योंकि मेंडल के लॉ फॉलो कर रहा है ये। लिंग क्रोमोसोम पर स्थित जीन लिंग संलग्न कहलाते हैं। ये बात भी हम कर चुके हैं कि ऐसे जीन्स जो सेक्स क्रोमोसोम पर है वो सेक्स लिंक्ड कहलाएंगे। इन रोगों की आवृत्ति पुरुषों और महिलाओं में समान नहीं होती। ठीक है, अभी हम डिजीज पढ़ने वाले हैं, ये इस बात को समझेंगे कि जो सेक्स लिंक्ड है, स्पेशली जो एक्स लिंक्ड है, क्योंकि मैंने कहा कि हम कौन सी डिजीज पढ़ेंगे, एक्स लिंक्ड वाली ही पढ़ेंगे, यानी कि एक्स संलग्न जो बीमारियां पढ़ेंगे वो भी अप्रभावी वाली। तो उनमें जो बीमारी होती है वो जनरली पुरुषों और महिलाओं में सेम नहीं जाएगी। मतलब मेंडल के लॉ के अकॉर्डिंगली जब हम चलेंगे तो देखेंगे कि जो बीमारी है अगर वो औरत में है तो हम सोचेंगे कि उसकी बेटी में जानी चाहिए क्योंकि लेडीज टू लेडीज जाएगी, लेकिन ऐसा होगा नहीं, कुछ चेंज देखने को मिलता है हमें। यानी कि पुरुषों और महिलाओं में समान नहीं होती क्योंकि वो एक्स लिंक्ड है, पुरुष में तो एक एक्स होगा, यहाँ पे दो एक्स होंगे, तो उस हिसाब से काम चलेगा। हीमोफीलिया एक एक्स लिंग संलग्न रोग है, ये बात हम कर चुके हैं। इसी बात को मैंने चार्ट के थ्रू आपको समझा दिया है पूरा, ताकि ये बातें आपको समझ में आ जाए। चलिए शुरू करते हैं अब। अब ऑटोसोमल अप्रभावी और ऑटोसोमल प्रभावी विकारों में क्या अंतर है, फिर से हम एक बार समझ लेते हैं। देखो, अगर ऑटोसोमल अप्रभावी है, केस वन अप्रभावी कैसा, ऑटोसोमल है। अभी ऑटोसोमल की बात करें, एक्स लिंक्ड की बात नहीं करें। अगर ऑटोसोमल अप्रभावी है तो उसको रोग फैलाने के लिए, रोग फैलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, स्मॉल स्मॉल पोजीशन पे आना पड़ेगा, क्योंकि ये अप्रभावी है। और ये कहां पर है भाई, 22 जो बचे हुए 22 गुणसूत्र है ऑटोसोमल उस पे है। तो ये कह रहा है कि अगर ये केस आप याद रखेंगे अच्छे तरह से जो मैं आपको समझाने जा रही हूँ, क्योंकि आगे वो आपको बीमारी के साथ सब घिचपिच हो जाएगा, अभी समझ लो इसको, ठीक है। दो कैसे, मान लो हमने दो पेरेंट्स लिए, ये हमने लिया फादर, ये पापा हैं, ठीक है, और ये हमने ले ली मम्मी, इसको भी बीमारी है मान लो, अब जब इनके बच्चे होंगे, मान लो ये हुआ और ये हुआ, ये क्या है, ये वो सिंबल है जो हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं। लड़की के लिए गोला बनाना है, लड़के के लिए स्क्वायर बनाना है। तो इनके बच्चे हुए, मान लो चार बच्चे हुए। देखो इस अप्रभावी की खासियत क्या होती है कि अगर इसके पेरेंट्स बीमार हैं, अगर इसके पेरेंट्स बीमार है, दोनों पेरेंट्स बीमार हैं, मैंने पहले ही क्रॉस लगा दिया। पहले हम पढ़ेंगे प्रभावी वाले को, तो पहले हम पढ़ लेते हैं प्रभावी अलिंगी यानी ऑटोसोमल प्रभावी। क्या कैसे, इसमें क्या होगा कि अगर मदर और फादर यानी माता पिता दोनों अगर क्या हो, डिजीज कैरिंग हो। अब डिजीज कैरिंग हमने कैसे बताया था कि हम इसको कलर कर देते हैं, पर अब यहाँ पे कलर नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ क्या कर रहे हैं, ऐसे लाइंस बना रहे हैं। अगर मदर और फादर यानी कि ये मदर है माता और ये पिता है, ये दोनों रोगी हैं क्योंकि हमने इन पे लाइंस बना दी, कलर कर सकते हैं, दोनों रोगी है, ये भी रोगी है। तो प्रभावी वाले में क्या होता है, अगर अलिंगी प्रभावी है जो कि हमें पढ़नी नहीं है, सिर्फ हमें समझना है कि अगर माता पिता दोनों क्या हैं, बीमारी से ग्रसित हैं, तो संभावना है कि इनके बच्चे में से कुछ अप्रभावित रहेंगे। जैसे मान लो आ, लड़की जो है वो डिजीज है, बाकी किसी में डिजीज नहीं है। हमारे हिसाब से कैसा होना चाहिए था भाई, दोनों में बीमारी है, सब में बीमारी आनी चाहिए थी, लेकिन बीमारी नहीं आती। तो रोगी माता पिता के बच्चे जो हैं वो कैसे रहेंगे, अप्रभावित। किससे अप्रभावित, बीमारी से अप्रभावित, यानी कि ये क्या है, स्वस्थ है। तो ये केस आपको याद रखना है क्योंकि आपको वंश विश्लेषण है वो देखना भी पड़ेगा। क्वेश्चन ऐसे आते हैं आपको बना के दे दी जाती है, पूछते हैं इसमें कौन सी जो है बीमारी या कौन से रोग को या कौन सी वंशावली को शो कर रहा है। तो ये केस आपको पहला वाला याद रखना है कि अगर रोगी माता पिता है, किसमें, प्रभावी वाले में रोगी माता पिता है तो उनके बच्चे अप्रभावित हो सकते हैं, सारे बच्चे प्रभावित नहीं होंगे, एक हो सकता है कैरियर हो सकता है, वाहक भी हो सकता है। वाहक क्या होता है, ऐसे गर्ल या बॉय जिसमें वो जीन तो होता है खराब वाला, लेकिन वो उस बीमारी को शो नहीं करता, ठीक है, क्योंकि वो रिसेसिव मैनर में। जैसे मान लो अगर ये ए ए है और ए पे खराब जीन है, ये ए वाला खराब जीन है, अब इसको बीमार, इसके पास है तो सही जीन, लेकिन ये क्या है, ए की वजह से इसमें बीमारी शो नहीं हो रही, क्योंकि ए अपने आप में डोमिनेंट है, उसने उस बीमारी को दबा रखा है, शो नहीं होने दिया, लेकिन इसके पास खराब वाला जीन है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन को हम वाहक बोल देते हैं। तो जब माता पिता रोगी हो, देखो इसको ऐसे याद कर सकते हो कि हम बोलते हैं ना जो जिनके माँ बाप बहुत जैसे डॉक्टर इंजीनियरिंग है, तो लोगों की क्या इच्छाएं होती है कि यार उसके पेरेंट्स तो डॉक्टर है इंजीनियर है, तो जरूर उसका बच्चा कुछ ना कुछ करेगा, लेकिन उसके बच्चे ने तो बेड़ा गर्क कर दिया, कुछ भी नहीं किया। मतलब जो माता पिता डोमिनेंट होते हैं, जो प्रभावी होते हैं, जो बच्चों को कहते हैं नहीं हम डॉक्टर हैं, हम इंजीनियर, तुझे भी इंजीनियर बनना है, तुझे भी ये करना है, तो जो ज्यादा दबाते हैं ना उनके बच्चे विपरीत ही निकलते हैं। ऐसे आप याद कर सकते हो कि इनको बीमारी थी दोनों को, लेकिन बच्चा बीमारी नहीं हुआ। तो ये कैसे, एक हो सकता है वो वाहक होगा जनरली, उसमें बीमारी नहीं होगी, लेकिन बाकी जो है वो अप्रभावित रखें। इसमें क्या होता है कि अगर माता पिता स्वस्थ हैं, इसमें उल्टा कैसे, माता पिता स्वस्थ हैं लेकिन फिर भी बच्चे जो हैं वो बीमार हो जाएंगे, ठीक है। ये कौन सा है, अप्रभावी। ये लो सभी बच्चे, इसको कैसे समझ सकते हो कि ऐसे पेरेंट्स जिनके माता पिता सिंपल, जैसे आप सुनते हो ना उसके पापा तो रिक्शा चलाते थे लेकिन उसने बोर्ड में टॉप किया, वो डॉक्टर बन गया है ना, उसके पापा तो मम्मी जो है वो लोअर क्लास से थे, उनकी इनकम कम थी, बहुत पढ़ा भी नहीं पा रहे थे बच्चों को, लेकिन आज उनका बच्चा डॉक्टर बन गया है। तो ये ये वाला केस है, है ना। पेरेंट्स में बीमारी नहीं है, पेरेंट्स में बीमारी नहीं है, वैसे तो ये बीमारी है लेकिन हम उसको वैसे याद कर सकते हैं कि पेरेंट्स तो लोअर थे, मतलब नॉर्मल क्लास के थे, बीमारी ही नहीं थी उनमें, लेकिन बच्चों में बीमारी आ गई, यानी बच्चे कुछ बड़ा काम कर गए, है ना। सोच तो क्या थी कि भाई ये तो ऑटो चलाने वाले का बच्चा ये क्या करेगा, लेकिन बच्चे भाई डॉक्टर इंजीनियर बन गए। तो ऐसे आप इनको याद कर सकते हो, उल्टा सिस्टम चल रहा है, ठीक है। अप्रभावी वाले जो है रिसेसिव वाले, उनके बच्चे बीमार हो जाएंगे, और जो डोमिनेंट वाले हैं उनके बच्चे में से अधिकतर बच्चे स्वस्थ निकल जाएंगे, ठीक है। तो ये केस आपको दोनों याद करने हैं, इनकी पहचान है। अगर पेरेंट्स में बीमारी नहीं है और बच्चे में बीमारी आ गई तो आप बिना देखे अंधाधुंध टिक करेंगे कि ये अप्रभावी ऑटोसोमल अप्रभावी यानी ऑटोसोमल रिसेसिव है, ठीक है। और अगर पेरेंट्स में से कोई भी बीमार हो या दोनों बीमार हो, बीमार हो लेकिन बच्चा बीमार नहीं है, तो आप बिना सोचे समझे बोलेंगे ऑटोसोमल डोमिनेंट। ये केस याद करने ऐसे ही नहीं समझा रही मैं, ठीक है। चलो तो अब अंतर देख लेते हैं। देखो जो भी हम पढ़ा वही यहाँ पे लिखा हुआ है, एक बार आपके पास लिखित में आ जाएगा। ऑटोसोमल अप्रभावी और ऑटोसोमल प्रभावी। प्रभावित बच्चों के जनक प्राय प्रभावित होते हैं। प्राय लिखा हुआ है यहाँ पे, प्राय क्यों लिखा है देखो इधर, इसमें एक मैंने डिजीज वाला बनाया है, बनाया है ना, प्रायः बोला है, ठीक है। प्रायः का मतलब होंगे ही नहीं, प्रायः मतलब या तो वाहक हो सकता है या तीन में से एक बच्चा क्या हो सकता है, बीमार हो सकता है प्रभावी वाले में। इधर देखो अधिकतर प्रभावित बच्चों के जनक जो है वो कैसे होंगे, अप्रभावित होंगे, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। विषम युग्मजी अवस्था को फिनोटाइप अप्रभावित होगा, ये तो भाई अप्रभावी वर्ड से ही पता चल रहा है कि अगर ए ए है तो कैपिटल ए डोमिनेंट है, तो ये अगर खराब वाला जीन है इसके पास ए वाला, तो वो अपने इसको प्रभावित नहीं होने देगा। यानी विषम युग्मजी अवस्था में जो अप्रभावी होते हैं वो तो वैसे ही क्या नहीं होंगे, प्रभावित नहीं होंगे। वो कौन सी अवस्था में प्रभावित होंगे, सिर्फ समयुग्मजी अवस्था में। डोमिनेंट कभी भी, अगर चाहे विषम युग्मजी हो चाहे समयुग्मजी हो, दोनों ही अवस्था में क्या होता है, प्रभावित होता है, प्रभावी वाला, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखो, दो प्रभावित जनकों के बच्चे हमेशा प्रभावित होंगे। इसमें क्या होगा, अगर दोनों जनक है वो कैसे है, प्रभावित है, मतलब डिजीज कैरिंग है, तो उनके बच्चे हमेशा कैसे होंगे, प्रभावित होंगे। कैसे, देखो अगर आपके पास पेरेंट्स जो है वो ए ए और ए ए हैं, क्यों ए ए और ए, क्योंकि हम बोल रहे हैं कि ये अप्रभावी है। अगर पेरेंट्स के पास, दोनों के पास डिजीज है, तो क्या ये जीन एक पेरेंट से जाएगा एक मदर से, तो अगर एक हम बच्चा बनाए इसका, इसका अगर हम एक बच्चा बनाए तो वो कैसा बनेगा, एक जीन इधर से एक जीन इधर से, तो क्या ये प्रभावित नहीं हुआ, प्रभावित हुआ ना। तो यही ये कह रहा है कि दोनों अगर जनक प्रभावित है तो बच्चा हमेशा प्रभावित होगा। इधर देखो, दो प्रभावित जनकों के बच्चे अप्रभावित हो सकते हैं, वही जो अभी हम पढ़ के आए हैं। ये देखो, प्रभावित जनक के बच्चे अप्रभावित हो सकते हैं, सारे अप्रभावित नहीं है, कुछ प्रभावित भी होंगे, लेकिन यहाँ पे तो भाई सारे ही प्रभावी है, यहाँ पे क्या है, कुछ अप्रभावी भी है। चलो दूसरा है, दो अप्रभावित जनकों के बच्चे प्रभावित नहीं होंगे। मान लो अगर पेरेंट्स में डिजीज नहीं है, मतलब सिंपल है ना, तो इसमें डिजीज है ना इसमें डिजीज है, दोनों अप्रभावित है, मतलब दोनों में डिजीज नहीं है, तो क्या होगा, बच्चे कैसे होंगे, सिंपल, क्योंकि दोनों में कोई जीन है ही नहीं खराब वाला। किस कंडीशन में, अगर वो ए ए हो, उसमें वाहक भी नहीं होना चाहिए, मतलब विषम युग्मजी नहीं होना चाहिए। विषम युग्मजी होते तो फिर एक स्मॉल ए यहाँ आ जाएगा, एक स्मॉल ए यहाँ आ जाएगा, तो फिर ये वाली कंडीशन बन जाएगी, ठीक है। दोनों अप्रभावित हो, मतलब देखने में और सब तरह से वो कैसे हो, डिजीज कैरिंग नहीं है, मतलब ए ए और ए ए है, दोनों ही समयुग्मजी, तो इसमें स्मॉल ए आने का सवाल ही नहीं, कहाँ से आएगा, आएगा ही नहीं, तो फिर बच्चे कैसे होंगे, प्रभावित नहीं होंगे। ये दो तीन केस है जो आपको याद रखने, ये डिपेंड करेगा कि आपके यहाँ पे चीज क्या है, ठीक है। चलिए और यहाँ पे देख लो, प्रभावित व्यक्ति व समयुग्मजी अप्रभावित व्यक्ति के संबंधों में अप्रभावित बच्चे पैदा होते हैं। क्या कह रहा है ये कि अगर प्रभावित व्यक्ति, प्रभावित व्यक्ति कब होगा, अप्रभावी वाले में, ये प्रभावित रोग से कह रहा है, ठीक है, और यहाँ वाला प्रभावी जो है वो रिसेसिव को कह रहा है। अब वो बुक में ही अप्रभावी लिखा हुआ है, वरना वो रोगी रोगी लिख देता तो आपके लिए थोड़ा सा इजी हो जाता। ये यहाँ पे जो अप्रभावित प्रभावित लिखा हुआ है ना, वो डिजीज के लिए लिखा हुआ है, रोगी के लिए, और ये जो अप्रभावी है वो रिसेसिव और डोमिनेंट वाला है, मतलब डोमिनेंट और रिसेसिव। तो ये जहां पे अप्रभावित या प्रभावित बोल रहा है, इट मीन्स कि उसको डिजीज है या नहीं, ठीक है। प्रभावित व्यक्ति, अब रिसेसिव वाले में, अप्रभावी में प्रभावी व्यक्ति, बीमारी वाला व्यक्ति कौन होगा, रोगी व्यक्ति, जिसके पास ए ए होगा, अगर हम सिंबल फॉर्म में चले, वह समयुग्मजी मतलब यही ए ए। अगर दोनों समयुग्मजी है तो अगर जो है व्यक्ति क्या है, सब प्रभावित है, मतलब रोग से प्रभावित है, और समयुग्मजी अप्रभावित है, तो व्यक्ति के संबंध से अप्रभावित बच्चे होंगे। यानी कि पापा मान लो रोगी है, मम्मी जो है वो रोगी नहीं है, ये कौन सा है, प्रभा अप्रभावित वाला है, रोगी नहीं है, तो बच्चे क्या हो सकते हैं, मेनली अप्रभावित रहेंगे, ठीक है। नजदीकी संबंध में विवाह इन घटनाओं को बढ़ावा देगा। वही मैंने कहा जो ट्राइबल एरिया के लोग हैं, अगर डिजीज कैरिंग इनके पास जीन है तो वो अंदर ही अंदर अंदर ही अंदर क्या होती जाएगी, डिजीज फैलती जाएगी, ठीक है। बात समझ गए आप। हमें जैसे कि मैंने कहा ये प्रभावी वाली डिजीज पढ़नी ही नहीं है, हमें कौन सी पढ़नी है, सिर्फ ऑटोसोमल अप्रभावी वाली पढ़नी है, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, जिसमें एक तो हम पढ़ेंगे सिकल सेल और थैलेसीमिया। इस बात को मैं थोड़ा सा और ऐसे डिटेल में समझा देती हूँ, अगर फिर भी अब अगर आपको समझ नहीं आ रहा हो। देखो ये हमारे पास जीन है, ये दोनों अच्छे जीन हैं, तो ये क्या होगा, अरोगी। अब ये अरोगी को क्या है, आपके एनसीईआरटी बुक में बार बार अप्रभावित दे रखा है, और आप उस अप्रभावित से है ना वो रिसेसिव वाला अप्रभावित समझ रहे हो, वो नहीं है। प्रभावी लिखा हो तो रिसेसिव, और ये प्रभावित प्रभावित अप्रभावित लिखा हो तो वो रोगी के लिए यूज कर रहा है, ठीक है। तो ये कैसा है, अरोगी है, मतलब इसको कोई डिजीज नहीं, इसके दोनों जीन अच्छे हैं, मान लो वो ए ए है, है ना, तो ये कैसा है, अच्छा है। अब मान लो इसका एक जीन तो अच्छा है और दूसरे जीन में या एलील में खराबी हो गई, तो ये ए है हो गया और ये ए, और ये जो खराब वाला जीन है ये अप्रभावी अवस्था वाला है, मतलब रिसेसिव वाला है, रिसेसिव है, आर लिख दूं इसको। अब रिसेसिव है तो इसको शो होने के लिए क्या करना पड़ेगा, दो बार ए चाहिए। अब ऐसी कंडीशन में अगर कोई है, कोई भी व्यक्ति है, तो वो दिखने में तो आपको सही लगेगा, वो क्या होगा, वो भी अरोगी होगा, उसको कोई रोग नहीं है क्योंकि उसके पास अभी भी एक डोमिनेंट जीन है, ठीक है। तो इस कंडीशन में तो आदमी अरोगी होगा लेकिन एक खराब जीन के साथ होगा जो हमें नहीं दिख रहा है। यहाँ पे रोगी बिल्कुल स्वच्छ है, जीन भी स्वच्छ है। एक तीसरी कंडीशन सुनो, ये है और इसके दोनों जीन खराब है, ये भी स्मॉल ए और ये भी स्मॉल ए। अब अगर ये जो जीन है वो अप्रभावी वाली बीमारी फैला रहा है तो ऑब्वियसली अभी क्या हो जाएगा, रोगी हो जाएगा, क्योंकि ये कौन सी बीमारी है, अप्रभावी रोग है ये, और अप्रभावी को रोग फैलाने के लिए दोनों जीन्स की जरूरत है, ठीक है। बात समझ में आई, इतनी बातें समझ में आई। अब देखो सेक्स लिंक की बात कर लेते हैं हम, जो आगे हमें पढ़नी है कि लिंग संलग्न बीमारियां जो होती है, हमें जनरली कौन सी वाली पढ़नी है सिलेबस के हिसाब से, सिर्फ अप्रभावी लिंग संलग्न, ठीक है, अप्रभावी, उसमें भी सिर्फ एक्स वाली पढ़नी है, जिसपे एक्स पे बीमारी का जीन है, वाई वाली नहीं पढ़नी है हमें, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो एक्स जीन होता है, आपको पता है एक्स गुणसूत्र मदर में दो होते हैं, है ना, और फादर में एक होता है। अब इसका ये लोचा है कि ये अप्रभावी है, कैसा है, अप्रभावी है। यहाँ पे एक्स वाला जीन है दो, तो अगर मादा में बीमारी फैलानी है, मतलब अगर फीमेल में बीमारी फैलानी है तो दोनों एक्स एक्स डिजीज वाले होने चाहिए। मतलब मैं इस पे कुछ सिंबल लगा दूं ऐसा, ये भी खराब जीन, ये भी खराब जीन, तभी ये क्या होगी, मादा जो हो वो रोगी होगी, क्योंकि इसको दोनों जीन्स कैसे चाहिए, ऐसे चाहिए, रिसेसिव है क्योंकि दोनों प्रदर्शित होंगे तभी बीमारी प्रदर्शित होगा। लेकिन मेल के हिस्से में उल्टा काम हो जाता है। क्यों ऐसा होता है? बहुत बदनसीब बेचारा मेल, क्या ही करूं मैं। लेकिन क्या होता है, एक्स, अगर एक एक्स पे भी वो खराब वाला जीन है तो ये रोगी हो जाता है। अब आप पूछोगे क्यों, उसका सीधा सा जवाब है, देखो इसके पास तो दो एक्स है, है ना, मान लो एक्स पे जितने भी, मतलब इस बीमारी के अलावा भी और भी गुण है और भी जीन्स है, तो एक्स जो है वो दोनों एक्स मिलके उन लक्षणों को प्रदर्शित कर रहे हैं, लेकिन मेल में तो इसी एक्स पर क्या है, सारे जीन्स है। ऐसा तो है नहीं कि एक्स गायब हो जाएगा, एक्स तो रहेगा ही। तो सारे जीन्स जब एक ही एक्स पे है तो उस एक्स पे ही अगर क्या आ जाएगा, वो खराब वाला जीन आएगा तो प्रदर्शित हो गई। यहाँ तो क्या होगा, यहाँ तो अगर ऐसी कंडीशन बन रही है, देखो ये ये एक्स है, ये भी एक्स है, क्योंकि रिसेसिव है। अगर मान लो एक एक्स पे खराब जीन है तो वो डोमिनेंट वाला, क्योंकि ये डोमिनेंट है, अच्छा वाला है भाई, ये तो रिसेसिव है ना बीमारी वाले, तो तो ये डोमिनेंट वाला इसको कवर कर लेगा, उसको दबा देगा, क्योंकि डोमिनेंट का काम यही होता है। यहाँ तो डोमिनेंट केस है ही नहीं, वाई तो अलग ही है अपना, एक्स एक ही है, तो वो उसको दबाने वाला जीन तो है ही नहीं दूसरा वाला, तो वो क्या हो जाता है, शो हो जाता है। भाई ये क्यों शो नहीं हो पाता, क्योंकि दूसरा उसको दबा रहा है डोमिनेंट वाला। यही तो मतलब होता है ना, एक्स एक्स को ये वाला इसको दबाता है क्योंकि ये प्रभावी है, वो रिसेसिव को दबा देता है, लेकिन इसको तो कोई दबाने वाला है ही नहीं, ये अकेला है, तो फिर ये अपने आप को क्या कर देगा, शो कर देगा। ये केस होता है लिंग संलग्न में, अभी हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। तो आप ये जो अभी चीजें पढ़ी है इसको थोड़ा अच्छी तरह से दिमाग में घोट लो, क्योंकि आगे जाके सब गिचपिच हो सकता है, ठीक है। तो इसके साथ ही इसके साथ ही हमारा आज का जो टॉपिक है छोटा सा था, क्योंकि सब जस्ट इंट्रोडक्शन था। अगले वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे बीमारियां कौन कौन सी, एक तो हीमोफीलिया पढ़नी है हमें और एक वर्णांधता पढ़नी है, तो इंतजार कीजिए अगले वीडियो लेक्चर का।